जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आपका हमारे इस चैनल Divya Srijan Spiritual के लाइव चर्चा कार्यक्रम में रात्रि 9 बजे प्रत्येक दिवस की भांति आज भी यह कार्यक्रम हम शुरू कर रहे हैं। और आप सभी के समक्ष आज का जो विषय है, माण्डूक्योपनिषद का विषय, ओम ब्रह्म के चार पाद और तीन मात्राएं की चर्चा माण्डूक्योपनिषद में मिलती है और मांडुक्य कारिका में फिर उसकी कुछ व्याख्या भी मिलती है संस्कृत में ही, जो कि योगी गौड़पाद के द्वारा किया गया है। तो अंत में उसको भी थोड़ा लिया जाएगा। वैसे कारिका के ऊपर तो चर्चा आगे चलेगी ही चलेगी। तो इन श्लोकों को हम लेंगे और आज जैसा कि विदित है, पहले ही मैंने लिख दिया था कि प्रतीक्षा थोड़ी करनी पड़ेगी और आज आपको थोड़ी प्रतीक्षा करनी पड़ी, थोड़ा विलंब हुआ लाइव सेशन शुरू करने में, लगभग 20 मिनट का विलंब, ठीक है। तो इस विलंब के पीछे कारण है। कारण क्या है? कई कारण है। वैसे आपके जो साथ जो संबंध है, जो लोग यहाँ पर मुझसे जुड़ते हैं और जो लोग MEMBERSHIP भी लेते हैं, वह कोई औपचारिक संबंध नहीं है, ठीक है। हाँ ठीक है, सोशल मीडिया के माध्यम से ही है, लेकिन औपचारिक नहीं है। कई लोग अपने बारे में बताते हैं और कई बार वह बहुत कुछ उनको बताया जाता है सहयोग के रूप में, कई चीज़ों से संबंधित, अपने जीवन से संबंधित भी लोग प्रश्न करते हैं। तो आजकल जो माहौल चल रहा है, आज विलंब होने का जो कारण है, मैं बहुत कुछ शब्दों में समय लेकर आपको बता देता हूं कि थोड़ी सी कुछ प्रसन्नता भी है कि एक मेरी बहन है, बड़ी है मुझसे, दीदी लगती है मेरी, कोरोना से ग्रसित थी। बीच में लगा कि मामला कुछ ज़्यादा बिगड़ सकता है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और अब स्वस्थ हैं, ठीक हैं, कोरोना नेगेटिव हो चुकी हैं। तो आज ही थी, एडमिट तो उनको नहीं होना पड़ा, लेकिन फिर भी काफ़ी तकलीफ, कष्ट शरीर में आ गया था, जैसा कि चेस्ट पेन वगैरह कोरोना में आ जाता है, जिनकी उम्र 45-50 के आसपास पहुंच गई हो उनको थोड़ी दिक्कत हो जाती है। लेकिन अगर पहले से सावधान हो तो फिर वो भी दिक्कत नहीं होती। अगर कोरोना हो जाए और पहले से सावधान रहे हों तो वह दिक्कत भी उतनी नहीं आती है। इसलिए precaution is better than cure. पहले से सावधान रहिए। अगर कोरोना बहुत अधिक फैल रहा है देश में और बहुत अधिक उसका फैलाव हो पा रहा है तो इसका अवश्य ही एक कारण है कि आप पूर्व से प्रिकॉशन नहीं ले रहे हैं, पहले से आप सावधान नहीं रह रहे हैं। ठीक। आप और दूसरी बात कि जैसा कि मैंने वीडियो बनाकर ही बताया कि आप कहीं ना कहीं बहकावे में आ जाते हैं, तो उन बहकावों से बचें, अपनी सुरक्षा पहले करें, हर मामले में अपनी सुरक्षा पहले करें। तो यह आपको देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो इसीलिए एक तो यह कारण बन गया और चारों तरफ से जो माहौल है देश के भीतर आप देख ही रहे हैं, कोरोना का एक अलग माहौल है। फिर बंगाल में जो हिंसा लगातार चलते जा रही है, बढ़ते जा रही है, उसका एक अलग माहौल है। तो उसकी भी कई खबरें, पहले तो भाई नाम की बात थी, उसके बाद मैंने खुद पता कर कर कई लोगों का फ़ोन किया, कई लोगों का फ़ोन आया। आज मैंने कहा कि चलो एक बार लोगों से बात करते हैं कि क्या है क्या नहीं है, क्योंकि एनडीटीवी में नवनिर्वाचित जो वहाँ की नवनिर्वाचित क्या तीसरी बार चुनी गई है ममता बनर्जी, जिनकी सरकार जो ये कह रही हैं कि नहीं ये विपक्षी दल के लोग करवा रहे हैं और भाजपा के लोग करवा रहे हैं, मुझे कुछ नहीं पता है क्या हिंसा। और फिर ये भी उन्होंने कह दिया, देखिए किस किस तरह के लोग डायलॉग मारा करते हैं। एक तरफ ये कहा कि विपक्षी दल करवा रही है, दूसरी तरफ ये कहा कि मुझे नहीं पता, तीसरी तरफ ये कहा कि भाई हर राज्य में होता है, चुनाव के बाद हर राज्य में इतनी हिंसा चलती है, इतनी हिंसा होती है। तो इस प्रकार से उत्तर उनका मिला, जो कि जबकि उनको पता है कि एक साथ चार राज्यों में चुनाव हुए हैं जहां से ऐसी कोई घटना नहीं घट रही है, जहां से ऐसा कोई समाचार नहीं आ रहा है। तो चलिए, तो उस चक्कर में भी कई लोगों से मैंने फिर लिया। वीडियो के अंत में थोड़ा सा बताऊंगा कि लोगों ने क्या-क्या मुझे बताया है। यह कोई न्यूज़ का संदेश नहीं है, जो लोगों ने बताया है वही मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, चलिए तो अब हम अपने विषय पर चलते हैं। और आज का जो विषय है माण्डूक्योपनिषद का विषय, ओंकार के ऊपर चर्चा माण्डूक्योपनिषद में की गई है, ओम ब्रह्म के ऊपर। तो किस प्रकार से चर्चा की गई है उसको समझते हैं। तो माण्डूक्योपनिषद के सप्तम श्लोक तक, जिसमें कि तुरीय अवस्था या चतुर्थ पाद का वर्णन है, वहां तक हमने कल देखा था। अब हम देखते हैं अब क्या कहा जा रहा है। सो अयम आत्मा ध्यक्षर ओंकारो अधिमात्रम पादा मात्रा मात्राश्च पादा अकार उकारो मकार इति, अर्थात ओम के तीन मात्राओं का वर्णन यहां पर किया जा रहा है। ठीक है, लेकिन वर्णन करते हुए कहा क्या जा रहा है? सह अयम आत्मा, कि वह जो आत्मा है अध्यक्षरम, उसके प्रणव के अधिकार में वर्णित होने के कारण, अध्यक्ष रूप में वर्णित होने के कारण तीन मात्राओं से युक्त ओंकार है। मतलब वह आत्मा ब्रह्म है और वह ब्रह्म, वह ओंकार भी ब्रह्म है। कुछ इस तरह की बात यहां पर स्पष्ट की जा रही है, बताई जा रही है। तो ओंकार है, सोयम आत्मा अधिमात्रम ओंकार आकार उकार मकार इति मात्रा पादा, अर्थात ये तीन पाद है, ये तीनों मात्राएं तीन पाद हैं, ये भी कहा जा रहा है। देखिए अब दो बात, तो इन बातों को कनेक्ट किया जा रहा है। मुंडकोपनिषद में भी, मात्राओं प्रश्नोपनिषद में भी ओम के ऊपर थोड़ी बहुत चर्चा आई थी, लेकिन इसमें अब कनेक्ट किया जा रहा है कि यह जो तीन मात्राएं हैं, अकार, उकार और मकार, यह तीनों मात्राएं तीन पादों के लिए हैं। कौन कौन से तीन पाद? वैश्वानर रूपी जागृत अवस्था रूपी पाद, तेजस स्वप्न अवस्था रूपी पाद, प्राज्ञ सुसुप्ति अवस्था रूपी पाद, ये तीनों हैं। और जो चतुर्थ पाद है वो अमात्रा है। अमात्रा मतलब वह मात्राओं में नहीं आता क्योंकि वह निराकार है, उसके लिए मात्राएं निश्चित नहीं की जा सकती हैं। ठीक है, तो यह विषय यहां पर स्पष्ट किया जा रहा है। तो वह आत्मा, अब यहां पर एक और चीज कनेक्ट किया गया कि सोअयम आत्मा, कि वह जो आत्मा है प्रणव के अधिकार में प्रकरण में वर्णित होने के कारण तीनों मात्राओं से युक्त ओंकार है। प्रणव के अधिकार में, प्रणव का तात्पर्य अर्थात अध्यक्षरम, उसको उसके वाचक के रूप में अध्यक्षरम होने के कारण अधिमात्रम, तीनों मात्राओं से युक्त ओंकार है। उस आत्मा को ही कहा जा रहा है कि वह ओंकार भी है। लेकिन बहुत बहुत पहले ही मैंने बताया गया कि जब भी ऐसी बात की जाती है ओंकार के विषय में, ओंकार के विषय में, तो ध्यान रखिएगा यह मुंह से उच्चारण करने वाला ओंकार भी नहीं है और यह बोर्ड पे लिखे जाने वाला ओंकार भी नहीं है जो आप लिखते हो, वो दोनों ही सांकेतिक हैं। मुख से जिसे ओंकार कहा जा रहा है वह भी सांकेतिक है और जो कलम से, पेंसिल से आप लिख दिया करते हो वह भी सांकेतिक ओम ही है। तीन मात्राओं के, इसमें उसमें तीन लकीरें आती है, एक इधर से, फिर एक नीचे से, फिर एक ऊपर से, ऐसे बनती है।
तो तीन लकीरें इस प्रकार से आकर एक जगह पर मिलती हैं, तो वह किसका प्रतीक है? ब्रह्म का, इस संपूर्ण जगत का, वैश्वानर तीनों अवस्थाओं का वो प्रतीक है। ओमकार के चिन्ह के अंदर ओमकार जो संकेत रूप में हम लिखते हैं, ठीक है। मुख से जो बोलते हैं वह भी वाणी का संकेत है, लेकिन वास्तव में जो प्रणव साधना है, प्रणव साधना हाँ क्या है? सोहंग अस्मिति वृत्ति अखंडा दीप शिखा सोई परम प्रचंडा, ऐसे कहीं पर लिखा हुआ है मानस के अंदर, और भी कई जगहों पर लिखा है प्रणव वह शब्द ब्रह्म। इसलिए ओम ओम करना कोई प्रणव साधना नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। मुख से अगर आप ओम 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 करते हैं, कुछ लोग ऐसा जप करते हैं माला लेकर या चाहे जैसे भी, हाँ जप का अपना एक विज्ञान जरूर है, लेकिन अगर आप प्रणव की साधना करते हैं तो यह ओम ओम मुख से कहते रहना प्रणव साधना नहीं है। बस मैं इतना ही कह रहा हूं। तो इसीलिए इस बात का ध्यान रखिए प्रणव साधना क्या है। अब ये कोई ऐसा छोटा विषय नहीं है कि दो चार मिनट में आपको करवा दूं, क्योंकि प्रैक्टिकल नहीं होगा तो समझ में भी नहीं आएगा। तो जरूर इसका प्रयास करें। जिन लोगों ने ज्वाइन किया है वो अवश्य ही आ, वो अवश्य ही इस विषय को जान पाए, समझ पाए, तो अच्छा रहेगा। तो चलिए इस विषय पर और भी चर्चा, प्रणव साधना के विषय पर MEMBERSHIP के अंतर्गत, साधना के अंतर्गत बताया गया है, समझाया गया है, जरूर उसका लाभ उठाएं और लाभ उठाकर अभ्यास करें। अभ्यास से ही सारी बातें समझ में आएंगी, ठीक है। तो ये कुछ समस्याएं हैं, मैंने सोचा कि ये मोबाइल फोन है, इसको थोड़ा सा फ्लाइट मोड पर डाल दिया जाए तो ये डिस्टर्ब नहीं करेगा। चलिए, हम्म, तो इस प्रणव की ही चर्चा यहां पर ओंकार की चर्चा की जा रही है। क्या कहा जा रहा है आइए देखते हैं। नवम श्लोक में क्या कहते हैं। जागृतो स्थानो वैश्वानरो अकारः प्रथमा मात्रा अप्तिरादि मत्वा द्वाप्नोति हवै सर्वांग कामानादिश्च भवति य एवं वेद। ठीक, य एवं वेद अर्थात इस श्लोक का अर्थ क्या होगा? प्रथमा ओंकार की पहली मात्रा आकार ही समस्त जगत के नामों में अर्थात शब्द मात्र में व्याप्त होने के कारण, ओंकार की पहली मात्रा क्या है? आकार है। तो समस्त जगत के नामों में यह व्याप्त है, अर्थात कि हम जो कुछ भी लिखते हैं पढ़ते हैं उसमें आकार की मात्रा होती ही है।
देखिए, बातों को कहां सूक्ष्मता के स्तर पर ले जाकर बताने का प्रयास है। जो भी आप लिखते पढ़ते हो उसमें आकार की मात्रा होती ही है। व्याप्त होने के कारण वह आदिमत्वात् आदि वाला होने के कारण जगत की भांति स्थूल जगत रूप शरीर वाला वैश्वानर नामक पहला पाद है, क्योंकि वैश्वानर नामक जो पाद है वो इंद्रिय जगत है। इस शारीरिक इंद्रियों से, बाह्य इंद्रियों से जो हम देखते हैं वही तो वैश्वानर है। उसी को यहां पर वैश्वानर कहा जा रहा है। वह ब्रह्म का वैश्वानर स्वरूप है। जो इस प्रकार जानता है वह अवश्य ही संपूर्ण भोगों को प्राप्त कर लेता है और सबका आदि भी बन जाता है। आदि भवती, इस प्रकार से भी समझाया गया। अब आगे दसवें श्लोक में आकार की व्याख्या इस प्रकार से की दी कि आकार जो है यह वैश्वानर रूपी पद है। स्वप्नास्थानस तेजस उकारो द्वितीया मात्रोत्कर्षा दुभ्यत्वाद्वो उत्कर्षति ह वै ज्ञान संतति समानश्च भवति नास्या ब्रह्मवित् कुले भवति य एवं वेद। द्वितीया दूसरी मात्रा उकार है और दोनों भाव वाले होने के कारण स्वप्न की भांति सूक्ष्म जगत रूप शरीर वाला तेजस नामक जो इस प्रकार जानता है वो अवश्य ही ज्ञान की परंपरा को उन्नत करता है और समान भाव वाला हो जाता है। इसके कुल में हिरण्यगर्भ रूप परमेश्वर को ना जानने वाला नहीं होता। अर्थात ब्रह्म का जो हिरण्यगर्भ रूप है, जो तेजस रूप है, उसके कुल में ना, उसको ना जानने वाला कोई दूसरा नहीं होता, सब उसके जानकार होते हैं। मतलब वो हिरण्यगर्भ का रहस्य जानने वाले ही उसके कुल में जन्म लेते हैं। कुछ इस तरह की बात समझाई जा रही है। कौन? जो जानता है। किसको जानता है भाई? जो हिरण्यगर्भ को जानता है, जो तीसरे पाद को, दूसरे को जानता है, और उसकी मात्रा है उ, अ, उ, म। ओम के अंदर तीन मात्रा है, अ, उ, म। तो उ है, तो उकार की जो मात्रा है वो स्वप्नावस्था है, तेजस है, हिरण्यगर्भ है। और जो इसके रहस्य के जानकार हैं, जो इस मात्रा के रहस्य के जानकार हैं, जो इस पाद के रहस्य के जानकार हैं। देखो, आप जाते तो, आप जब सो जाते हो, आप स्वप्नावस्था में जाते हो, लेकिन आप उस लोक के जानकार नहीं हो। आप उस स्वप्नावस्था में भी इंद्रियों के वशीभूत ही कर्म करते हो, आप उसके रहस्य को नहीं जानते हो स्वप्न में जाने के बाद भी। लेकिन जो उस हिरण्य गर्भ लोक के रहस्य को जानने वाले हैं, जो तेजस के रहस्य के जानकार हैं, जिन्होंने उसका साक्षात्कार किया है अपनी योग साधना, अपनी साधना के अभ्यास से, अपने आध्यात्मिक अनुसंधान से, जिन्होंने हिरण्य गर्भ लोक को समझा है, तेजस लोक को जाना है, वह निश्चय ही उनके कुल में भी वैसे ही ज्ञानियों का जन्म होता है जो हिरण्य गर्भ के रहस्य को जानते और समझते हैं। ठीक है, कुछ इस तरह की बात यहां पर कहा जा रहा है। और हिरण्य गर्भ तेजस स्वप्न अवस्था में जिसका निर्धारण होता है, बनता है, जिसकी स्थिति बनती है, उस लोक के लिए उस पाद के उकार मात्रा है, उसकी मात्रा उकार है, वह उकार मात्रा से जाना जाता है। तो इस तरह की बात यहां पर कही जा रही है। ठीक, आइए अगले श्लोक में क्या वर्णन चल रहा है वो भी देख लें। आकार हो गया, उकार हो गया। ग्यारहवें श्लोक में क्या कहा जा रहा है? सुषुप्त स्थान प्राज्ञो मकार स्तृत्या मात्रा मित्रपि तेरवा मिनोति हवा इदम सर्वम पितिश्च भवति या एवं वेद। या एवं वेद, ठीक है, या एवं वेद। तृतीया, तीसरी जो मात्रा है मकार है, तृतीया मात्रा मकारः भिते वा अपीते सुषुप्त स्थानः, कि तीसरी मात्रा मकार है, माप करने वाला होने के कारण और विलीन करने वाला होने के कारण होने से सुषुप्ति की भांति कारण में विलीन जगत ही जिसका शरीर है, प्राज्ञ नामक तीसरा पाद है। यह प्राज्ञ नामक तीसरा पाद है जिसकी मात्रा मकार है, जो कि विलीन करता है, जिसमें कार्य कारण सिद्धांत लागू नहीं होता, मात्र कारण रहता है, कार्य नहीं रहता है। कारण रहता है इसीलिए कार्य को होना पड़ता है, और जैसे ही कार्य होता है तो स्वप्नावस्था आ जाती है, तेजस अवस्था आ जाती है, हिरण्य गर्भ भगवान ब्रह्म का हिरण्य गर्भ अवस्था में हम पहुंच जाते हैं, और फिर वहां से ब्रह्म के वैश्वानर अवस्था में हम पहुंच जाते हैं जागकर। ठीक है, शरीर में जागृति जब आएगी तो वैश्वानर अवस्था आ गई। तो इस प्रकार से कारण होने के कारण कार्य निश्चित हो जाता है, इसलिए वहीं से वही बंधन है। जीवत्व का बंधन, मूल बंधन कारण शरीर है, ना कि सूक्ष्म और स्थूल। तो कारण शरीर बंध कर रहता है। तो प्राज्ञ नामक तीसरा पाद है। तृतीय मात्रा मकार माप करने वाला होने के कारण, विलीन वाला, विलीन करने वाला होने से सुषुप्ति की भांति कारण में विलीन जगत ही जिसका शरीर है, प्राज्ञ नामक तीसरा पाद है।
एवं इस प्रकार जो जानता है वो अवश्य ही इस संपूर्ण कारण जगत को माप लेता है और भली भांति जान लेता है और सबको अपने में विलीन करने वाला हो जाता है। कारण शरीर को जानने वाले योगी, कारण शरीर के रहस्य को समझने वाले योगी, वो अपने संपूर्ण पिछले और भविष्य की भविष्य की घटनाओं, अवस्थाओं का भी आकलन कर लेते हैं, अर्थात उसे जान जाते हैं भविष्य में भी और जो पीछे जितनी भी घटनाएं घट चुकी हैं। यह मात्र कारण शरीर से ही संभव है। पिछले जन्मों को जब हम डीप गहरे गहराई में उतर जाते हैं तो ऐसा हो पाता है। ठीक है मित्रों, तो यह ग्यारहवें श्लोक में बताया गया कि जो मकार की मात्रा है वो कारण शरीर की अवस्था वाला, सुषुप्ति अवस्था वाला प्राज्ञ पाद, जो तीसरा पाद है, उसकी मात्रा मकार है। अब कहा जा रहा है, अब चौथे पाद की चर्चा। भाई तीन पादों के लिए तीन मात्राओं का वर्णन कर दिया गया। अब जो चौथा पाद है जिसे तुरीय और चतुर्थ पाद कहा जा रहा है, जो इन तीनों का साक्षी भाव है, इन तीनों का साक्षी भाव है, उसके बारे में क्या कहा जा रहा है? अमात्रश चतुर्थो अव्यवहार्यः प्रपंचोपशमः शिवो द्वैत एव ओंकार आत्मा एव संविशत्यात्मना आत्मा आत्मानम य एवं वेद या एवं वेद। इसी प्रकार मात्रा रहित प्रणव ही व्यवहार में न आने वाला प्रपंच से अतीत, मात्रा रहित जो अमात्र है, अर्थात आपने एक उच्चारण देख लें अगर ओम का, कि लोग कैसे ओम का उच्चारण करते हैं, समझ लें, देख लें। उद्गीत का उच्चारण लोग कैसे करते हैं, उसमें तीनों मात्राओं का उच्चारण कैसे किया जाता है, तो अंत में क्या बचता है, अंत में क्या बचता है, वो कौन से मात्रा है, वह अमात्रा किसे कहा जा रहा है? इस श्लोक के अंदर अमात्रा किसे कहा जा रहा है, थोड़ा विचार करेंगे। अमात्रा शब्द से किसे संकेत किया गया है कि अमात्र एवं इसी प्रकार अमात्र ओंकार ही जो अमात्रा रहित है। क्या ओंकार में कोई अमात्रा भी होती है? अव्यवहार, व्यवहार में ना आने वाला, प्रपंच से अतीत, शिव कल्याण में अद्वित शिव अद्वैतम चतुर्थ आत्मा, वह आत्मा अवश्य ही आत्मा के द्वारा आत्माना आत्मानम आत्मानम संविशति पूर्णतया प्रविष्ट हो जाता है। तो वास्तव में वही आत्मा जो कि तीन अवस्थाओं में था, वैश्वानर, तेजस और प्राज्ञ में, वह अमात्रा होकर, अमात्रा होकर जो आत्मा है उसी में प्रवेश कर जाता है।
उसी में प्रवेश कर जाता है। जैसे कि कछुआ क्या करता है, सारी इंद्रियों को अपने अंदर समेट लेता है। वैसे ही यह ब्रह्म, यह आत्मा जो कि जागृत, तेजस और प्राज्ञ में विवर्त हो रहा था, वह अपने आप को समेटकर अपने में ही लीन हो जाता है। तो वह अमात्रा है। इसीलिए जब हम ओंकार का उच्चारण करते हैं, संकेत रूप में उच्चारण है, तो ऐसी अवस्था में जब इसकी चौथी अवस्था प्राप्त होगी तो विलय की अवस्था प्राप्त होगी, पूर्ण विलय की। क्योंकि कारण शरीर में विलीनता नहीं है, पूर्ण विलीनता नहीं है। कारण रूप में कर्म विद्यमान है, कारण रूप में संस्कार विद्यमान है, कारण रूप में सारी चीजें विद्यमान है। ठीक है, तो कारण रूप में ये सारी चीजें विद्यमान हैं और यह फिर क्या करती हैं, अंत में यह विलीन होती हैं अमात्रा में, अर्थात जहां कोई मात्रा नहीं। इसलिए हम जब ओम का उच्चारण करते हैं तो ओ अंत में क्या हुआ, तीनों मात्राएं रुक गई। कुछ देर के लिए आप ऐसी अवस्था में भी आ जाएंगे जो निरंतर उद्गीत का अभ्यास करते होंगे वो जानते होंगे, कोई मात्रा अंत में नहीं रहती। ओम के संपूर्ण उच्चारण में हम ओम के द्वारा सारी श्वास ओम का उच्चारण करते सारी हवा बाहर निकाल देते हैं और शांत हो जाते हैं। कुछ सेकंड के लिए हम श्वास भी नहीं लेते हैं, रुक जाते हैं। वहां कोई अंत में हूं की उच्चारण रहता है मां के उच्चारण में, और वो भी समाप्त हो जाता है, अमात्रा हो जाती है सब कुछ। तो संकेत रूप में यह ओम के उच्चारण का जो आखिरी अंश है यह अमात्रा है। यह क्या है? अमात्रा है, यह मात्रा नहीं है। यही चतुष्पाद है। जब तुम्हारी ध्यान करते करते जब सही से ध्यान लगेगा, जब सही से तुम परावस्था में गमन करोगे, इंद्रियों के परे की जो अवस्था है, तो निश्चय ही ये प्राणों की चंचलता स्थिर हो जाएगी। और प्राणों की चंचलता स्थिर होने, होने से जो श्वास प्रश्वास है, जो श्वास प्रश्वास जो चल रहा है, हम श्वास ले रहे हैं, पूरक और रेचक की जो घटनाएं घट रही हैं ये शांत हो जाएंगी, पूरक रेचक शांत हो जाएंगे, तो स्वतः कुंभक होगा। कुंभक लगाना नहीं पड़ेगा, श्वासों रोकनी नहीं पड़ेगी, अपने आप आपकी श्वासें रुक जाएंगी, स्वतः कुंभक हो जाएगा। उसी से चतुष्पाद की उपलब्धि होती है। स्वतः कुंभक जो अपने आप कुंभक लगने वाला है ध्यान की अवस्था में, उसी से चतुष्पाद की उपलब्धि होती है। तो वही चतुर्थ मात्रा है।
ठीक है, इसलिए अभ्यास करना पड़ेगा, उस चौथे पाद तक पहुंचने के लिए साधना करनी पड़ेगी। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको समझना पड़ेगा। तो इस प्रकार से उसके बारे में, अमात्रा के बारे में इन बारह श्लोक हो गए। यह अद्वैत का मत है कि सारी अवस्थाएं उस एक अवस्था में विलीन हो जाती है, बाकी जो तीन अवस्थाएं हैं वो वास्तव में सत्य नहीं है। वह जो चौथी अवस्था है वही पूर्ण रूपेण सत्य है, क्योंकि बाकी अवस्थाएं वह विवर्त हैं, मैनिफेस्टेशन है, वह आत्मा का मैनिफेस्टेशन है। बाकी की तीन अवस्थाएं, कारण शरीर, सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर, जागृत अवस्था, स्वप्न अवस्था और सुषुप्ति अवस्था, वैश्वानर, तेजस और प्राज्ञ, इन तीन पादों का जो वर्णन मिलता है, यह तीन पाद उस एक पाद में लीन होते हैं, उसमें विलीन होते हैं, जिसे तुरिया कहा गया, जिसे चौथा पाद कहा गया, जिसे चतुर्थ पाद कहा गया। ठीक है, सही से अगर उद्गीत का भी अभ्यास करेंगे तो आपको महसूस होना शुरू हो जाएगा। आपका सारा कंसंट्रेशन कहां होना चाहिए? अब मैं आपको चलो जाते जाते कुछ टेक्निक मैं बता देता हूं। ये टेक्निक वहां भी बताई गई है, हमारे MEMBERSHIP में भी जो लोग COURSE ज्वाइन करते हैं वहां भी बताई गई है। आप ओम का, उद्गीत का अभ्यास करें, हल्की सी गर्दन को ऊपर रखें, श्वास भर लें, ओ। तो इस प्रकार से आप अभ्यास कर सकते हैं। इसमें ध्यान क्या देना है कि जब आप ओम का उच्चारण कंप्लीट करेंगे तो अंत में आपने जल्दबाजी में श्वास लेना नहीं। आप कितने देर तक आपकी श्वासें अपने आप रुकी रख रह सकती हैं, उतने देर तक आपको प्रतीक्षा करनी है। ये नहीं कि ओम का उच्चारण खत्म किया फिर खींच के श्वास भर लिया, जल्दबाजी में नहीं। आपको एकदम शांत, उस समय जो आपको अनुभूति होगी, कभी शांति से कर कर बैठ कर देखना, ठीक है, शांति से बैठकर देखना कि क्या आप कर सकते हो, किस प्रकार से कर सकते हो। थोड़ा सा व्यवधान चल रहा है इंटरनेट का।
थोड़ा सा कनेक्शन में व्यवधान आप अनुभव कर रहे होंगे, बफरिंग आ रही है, तो इसके लिए चिंतित ना हो, कुछ देर में वो अपने आप सही जगह पर आ जाएगा, उसके लिए चिंता नहीं करना है, ठीक है मित्रों। तो बफरिंग के कारण थोड़ा सा व्यवधान आपको मिला होगा। तो इस प्रकार से अगर आप ओम का उच्चारण करते हैं, इस प्रकार से अगर आप ओम का अभ्यास करते हैं, पूरी श्वास भर लें, मुख से ओम का उच्चारण करते हुए अंतिम मात्रा तक जो मकार है वहां तक जाएं, वो हुंकार में परिवर्तित हो जाएगा और फिर रोक दें। जब आप रोक देंगे, जब आप रोक देंगे तो आपने क्या करना है, जल्दबाजी में फिर श्वास नहीं लेना है, इंतजार करना है, प्रतीक्षा करना है कि आप कब तक उसे रोके हुए रख सकते हैं। वो अंतराल आपको बहुत शांति महसूस होगी उस आखिरी चरण में, आपको सबसे ज्यादा शांति महसूस होगी उस आखिरी चरण में ही, आपको सबसे अधिक शांति मिलेगी। आपको निर्विचार, जैसे कि हाँ सारा दिमाग जैसे शांत हो गया है, सारे विचार गायब हो गए हैं, आपको ऐसा लगेगा उस अंतिम अवस्था में जब आप ओम का उच्चारण करेंगे और लंबा करते हुए मुख से श्वास छोड़ते हुए ओम का उच्चारण करते हुए अंत में मकार पर जब आप एंड करेंगे तो उस समय आपको यह बहुत ही अच्छा शांति का अनुभव और जैसे कि विचार रुक गए, कम हो गए, आपको ऐसा अनुभव होगा। ठीक है मित्रों, तो यह है, थोड़ा सा व्यवधान आया था बीच में, कोई बात नहीं, अब आगे चलते हैं। चल रहा है सब कुछ सही से चल रहा है लाइव, अभी कोई ना आए तो आप निश्चय ही आ, कमेंट कर दिया करें कि हाँ बफरिंग आ रहा है या साउंड नहीं क्लियर आ रहा है, बता दिया करें। तो इस प्रकार से आप करें, हो सके तो आप मेरे साथ करिए। मैं फिर से दोबारा करता हूं, आप मेरे साथ ओम का उच्चारण करिए अभी और श्वास भरिए, और श्वास भरकर ओम का जो है आप अभ्यास करें। श्वास भरने के बाद श्वास भर ले, मुख से छोड़ना है, मैं कर रहा हूं, मुझे देखें ध्यान से, और आप भी करें और फिर आप अनुभव कर पाएंगे। जो मैं बताना चाहता हूं उसको एक्सपीरियंस कर पाएंगे। ओ तो जो लास्ट का पार्ट है ना, वो बड़ा शांति देने वाला है। ओम का उच्चारण जैसे कंप्लीट होता है, रुक जाओ, तुरंत से श्वास मत खींचो, ठहर जाओ और उसको पूरा अनुभव करो, पूरा अनुभव करो उसको। इतना अभ्यास तो कर ही सकते हैं, ठीक है। MEMBERSHIP ज्वाइन करके COURSE कर ले तो और भी अच्छी बात, लेकिन आज जो मैं बता रहा हूं उतना उसको, उसमें जल्दबाजी नहीं करना। मकार की मात्रा खत्म होते ही रुकना है। श्वासें भी कुछ देर के लिए रुक जाएंगी, श्वास खींचकर फिर दोबारा कुछ देर बाद लेना है। अच्छे से उस अवस्था को अनुभव कीजिए, इतना अभ्यास कीजिए। हाँ, ऐसा नहीं कि ये पूर्ण तुरीया अवस्था है, लेकिन ये तुरिया की ओर ले जाने वाला जरूर है। इतना भी अभ्यास अगर ईमानदारी से करे तो उसे साधना में बहुत बढ़ोतरी मिल जाती है, बहुत आगे वो बढ़ता है ध्यान के मार्ग पर, साधना के मार्ग पर, ठीक है। तो इतना अभ्यास जरूर कर लिया करें, ठीक है मित्रों। तो यही है, तो चतुष्पाद की चर्चा ही मुख्य विषय है माण्डूक्योपनिषद का। तो बारह श्लोक, जिसमें माण्डूक्योपनिषद के बारह श्लोकों पर चर्चा आज हुई और वह चर्चा हम अभी समाप्त कर रहे हैं माण्डूक्योपनिषद पर। माण्डूक्य कारिका बाकी है। माण्डूक्य कारिका में कई विषयों को छेड़ा गया है, कई विषयों के ऊपर चर्चा की गई है, जिस पर हम अवश्य ही चर्चा करेंगे, अवश्य ही चर्चा करेंगे। तो आइए, इसी नाइन पी एम के, के आध्यात्मिक चर्चा में यह चलता रहेगा और कोशिश रहेगी कि आपको उससे संबंधित, माण्डूक्य कारिका से संबंधित कई विषयों, कई रहस्यों को सामने रखा जाए। बहुत सारे रहस्यों को योगी गौड़पाद ने रखने का प्रयास किया है, तो वो सब सामने लाई जाए। चलिए ठीक है, आपके प्रश्न उत्तर, आपके जो प्रश्न है, कमेंट है, उसको देख लिया जाए। तो विक्रम सिंह जी, अनिल कुमार जी, बहुत बहुत अभिनंदन आपका। स्मिता सावंत जी, चितरंजन बरुआ जी, बहुत अभिनंदन आपका। भरत व्यास जी, किरण शर्मा जी, अजीत भाई पटेल जी, राम निवास मीना जी, मनु भाई प्रजापति जी, रूपलाल जी, सबका बहुत बहुत अभिनंदन है जी। राजू पाल जी, वैजनाथ कुशवाहा जी, अभिनंदन। ब्रह्मपाल कुमार जी, गुरु जी ओम नमः शिवाय परिवार के नरक से योगी बनाने कैसे निकले? क्या कहना चाहिए? परिवार के नरक से योगी बनाए, बनाने कैसे निकले, वहां क्या करें? गुरुजी मार्गदर्शन जरूरी। ये प्रश्न स्पष्ट नहीं है। परिवार का नरक क्या परिवार नरक नहीं है? हाँ, हो सकता है कि परिवार में आपके शांति ना हो, कलह क्लेश लगा रहता हो, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति एक जैसा होता नहीं है। तो परिवार तो ऐसा कहना कि परिवार नरक है या उचित नहीं होगा। हाँ, किसी किसी परिस्थिति में ठीक है, आपका परिवार ऐसा है तो हर परिवार के लिए ऐसा नहीं कहना चाहिए। और संयम से, साधना से अगर हम रहें तो फिर कोई भी जगह नरक नहीं है। हमारी मन की अवस्था ही है जो हमें नरक का अनुभव करवा रही है। ठीक, तो आइए, माधुरी कोले जी, बबीता धीमान जी, प्रताप जाला जी, गोपाल शर्मा जी, सबका बहुत अभिनंदन। जगत नारायण जी, महेश राम पिस्ता जी, वर्षा सचदेव जी, अभिषेक शर्मा जी, महेश मकवाना जी, सरोज यादव जी, अभिषेक कुमार जी, जोंती दत्ता जी, महेश मकवाना जी। ईश्वर दिखाई देगा पर भ्रमित या विचलित ना हुए तो ठीक है जी। गुरुजी पीपल के पेड़ बंगाली में कौन सा पेड़ को बोलते हैं? अब एग्जैक्टली मैं नहीं बता सकता, ठीक ना, कि पीपल के पेड़ को बंगाली में कौन सा पेड़ बोलते हैं। आप उसको खुद ही पता कीजिए, गूगल पे सर्च कर लीजिए, पता चल जाएगा। कुछ शायद बड़ बड़ गासी बोलते हैं या बड़ गाशी या कुछ इस तरह से भी। बड़ गाशी तो शायद बरगद के पेड़ को पेड़ को बोलते हैं। पीपल के पेड़ को एग्जैक्टली क्या बोलते हैं ये मुझे उतना इस समय ध्यान नहीं है। बंगाली भाषा पे तो मैंने अध्ययन किया है, बंगला भाषा में पढ़ भी लेता हूँ, लेकिन अब अभ्यास में नहीं रहा है बहुत कई वर्षों से, पंद्रह बीस वर्षों से अभ्यास में नहीं रहा है। तो जो है पता कीजिए, गूगल में सर्च करेंगे, इसका उत्तर मिल जाएगा। ठीक है, बड़गद के पेड़ को शायद बौड़ गास, बौड़ गा, गाछी, गाछी या साखी, बौड़ शाखी, हाँ बौड़ शाखी बोलते हैं शायद। गाछी शब्द का प्रयोग आसामीज भाषा में होता है, बंगाली में शाखी शब्द का प्रयोग शायद पेड़ पौधों के लिए, वृक्षों के लिए किया जाता है। तो बरगद के पेड़ का शायद ऐसा बोलते हैं, एग्जैक्टली पीपल को क्या बोलते हैं पता नहीं। आडंबर को दूर करने का उपाय एक सही ध्यान जिसमें आपकी यात्रा होनी आवश्यक है। जी गोपाल शर्मा जी, रूपलाल जी, अभिषेक शर्मा जी, राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए। जी रमेश व्यास, ओम ओम, जय गुरुदेव। जो हिंदू है वही अमात्रा, जो बिंदु है वही अमात्रा कह सकते हैं। इच्छा पूरी कैसे करें? इच्छा से ही इच्छा पूरी होती। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा है कि मैं जीवों की सारी इच्छाएं पूर्ण करता हूं, लेकिन दुर्भाग्य की पूर्ण यह है इसमें कि सारी इच्छाएं दुखों से भरी हुई हैं, क्योंकि आप जो भी मांगोगे इच्छा में, अगर वो सांसारिक वस्तु है तो वो अपने साथ दुख भी लेकर आएगी, मात्र सुख लेकर आएगी ऐसा मत सोचना, दुख भी लेकर आएगी, अपने साथ में दुख भी लेकर आएगी। ये अच्छी तरह से समझ। तो इच्छा कैसी है उस पर डिपेंड करता है। उद्गीत का अच्छा विश्लेषण किया आपने, धन्यवाद। स्मिता सावंत जी, माँ का उच्चारण समाप्त होने के बाद जी नहीं, ऐसा तो मैंने अभी फिलहाल नहीं कहा कि खेचरी मुद्रा लगानी है, ऐसा तो मैंने कहा ही नहीं। बस रुकना है, ठहरना है, इंतजार करना, दूसरी श्वास लेने में थोड़ा प्रतीक्षा करना है, उस अंतराल में बहुत अच्छा महसूस होगा आपको। ठीक है, हालांकि कोर्सेस के अंदर जो प्रणव साधना की जो विधियां हैं वो और भी गूढ़ हैं, जब वो करेंगे तो और ज्यादा आनंद की अनुभूति होती है। जिन्होंने प्रणव साधना पर अभ्यास किया है, कोर्स किया है, वो भली भांति इसको जानते हैं। ठीक है, तो प्रणव की साधना में ओम का उच्चारण नहीं होता, वो कुछ और ही गहरी साधना है जिसको जानना चाहिए। लंबा समय लगता है उसको पूरा एक्सप्लेन करने में भी, आधे घंटे का समय तो लग ही जाता है। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं मित्रों, और ये समय है कि राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। अभिषेक शर्मा जी कह रहे हैं राष्ट्रपति शासन जरूर लगा देना चाहिए सरकार को, परंतु एक विषय है, मैं थोड़ा सा ज्यादा नहीं बोलूंगा इस विषय पर।
क्योंकि मैं अभी एक सीरीज लाने वाला हूं सावरकर की मोपला के ऊपर। तो पहले तो था कि ऑडियो सीरीज लाया जाए, लेकिन अब ऑडियो बनाना, उसको वीडियो में कन्वर्ट करना और यूट्यूब पर डालना, डिज़ाइन करना, कई समय निकलता है। तो विचार चल रहा है कि इसको सीधा, इस विषय को भी सीधा लाइव में ही लाया जाए, नौ बजे के लाइव के अलावा कोई दूसरा टाइम पर लाइव किया जाए और उसमें लाया जाए। चल रहा है तो निश्चय ही आजकल में उसका भी निर्णय होगा, तो उसी में फिर उसकी चर्चा की जाएगी। तो चलिए थोड़ा सा हम चर्चा देख लेते हैं। राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए बंगाल हिंसा में, बंगाल में जो हिंसा हो रही है, वैसे तो बहुत कुछ इस पर बोला जा सकता है। मुझे पता नहीं कि आप लोगों ने हिंसात्मक दृश्यों को कितना देखा है, कितना अनुभव किया है। हो सकता है आप लोगों में से कई लोग हो जिन्होंने अपने आंखों के सामने बहुत तरह की हिंसाएं देखी हो, दंगा का दृश्य देखा हो। मैंने बहुत देखा है, मैंने बहुत नहीं देखा है, लेकिन थोड़ा बहुत जरूर देखा है। ठीक है, आसाम दंगे की स्थिति मैंने थोड़ी बहुत गाड़ी से, हमने अपनी आंखों से देखा है। एक बार मैं गुवाहाटी से तेजपुर की यात्रा कर रहा था, टैक्सी, आज से लगभग चौदह पंद्रह साल पहले, पंद्रह साल पहले की बात है, 2005 की बात होगी ये। तो गुवाहाटी से तेजपुर की यात्रा गाड़ी से कर रहा था, गाड़ी हमने बुक कर रखी थी और हम जा रहे थे। तो लगभग रास्ते में डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी है गुवाहाटी से तेजपुर। जो लोग भी आसाम को के बारे में होंगे वहाँ से, जोंती दत्ता जी और कुछ कुछ लोग हैं जो कि आसाम से हैं यहाँ पर, तो वो जानते होंगे। तो तेजपुर में जा रहा था तो कम से कम 15 से 20 बार हमारी गाड़ी की चेकिंग हुई थी उस समय, 2005 की बात। बाद में वहाँ का माहौल काफ़ी बदला था, 2010 आते आते बहुत कुछ बदल गया था, माहौल में काफ़ी परिवर्तन आ गया था। तो जो है 15 बार गाड़ी की चेकिंग हुई। कई जगह हमने मार्ग में, हमने कई जगह जो रास्ते में पड़े, नल बाड़ी शायद पड़ा था, मंगल देई पड़ा था, और आपका एक सब्जी बाजार था बड़ा फेमस है वहाँ पर, बहुत सारी सब्जियों के मार्केट वहाँ लगते हैं, तो वो भी जगह पड़ा था। नाम पूरी तरह से मुझको ध्यान नहीं है, उस स्थान का नाम ध्यान नहीं है, मंगलदेई के आगे लगता है। तो कई ऐसे करते करते फिर तेजपुर तक की यात्रा तय की थी। उसमें कई जगह पर चेकिंग हुई, कई जगह पर कैंप बने हुए थे, शरणार्थी कैंप बने हुए थे दंगे के कारण। तो दंगा हुआ था काफी और शरणार्थी कैंप बने हुए थे। उन शरणार्थी कैंपों को देखकर मतलब कि आंखें बहुत ही आपकी नम हो जाएंगी, ऐसी स्थिति थी।
तो वो स्थिति उससे वहां पर नजर आ रही थी। और फिर कई जगह था, डर का माहौल था, चारों तरफ पुलिस, सीआरपीएफ, आर्मी चारों तरफ लगे हुए थे। गुवाहाटी स्टेशन से ही, शायद गुवाहाटी स्टेशन पे भी बम ब्लास्ट हुए थे उस समय कुछ, तो वो दंगे का माहौल मैंने देखा है। फिर बचपन में कुछ समय बिहार में रहा, नब्बे के दशक में, तो यहाँ देखते थे कि बिहार में लोग क्या करते थे, शाम के पांच बजते ही अपने घरों में ताला मार लेते। नब्बे के दशक की बात बता रहा हूं। और पलायन इतना भयंकर, अब तो पलायन कम हो गया है पहले की तुलना में। वो वही दौर था जब बिहार से बहुत ज़्यादा लोग मजदूर भी हो गए और जो है स्टूडेंट, जो छात्र थे, पढ़ाई लिखाई करने वाले हो गए, बिजनेसमैन हो गए, बहुत भारी मात्रा में पलायन कर रहे थे। चलो तब सोशल मीडिया नहीं थी, इंटरनेट नहीं था, लेकिन ये घटनाएं घट रही थी। नरसंहारों से भरा हुआ है नब्बे का दशक। अगर बिहार का इतिहास पढ़ें तो नरसंहारों से बड़ा भरा हुआ है। गांव के गांव काट दिए जाते थे, ठीक है, गांव के गांव सारे, एक गांव के अंदर लगभग बयालीस लोगों को काट दिया गया था। इस तरह से हिंसा होती थी नब्बे के दशक में। कौन सी पार्टी राज करती थी, मुख्यमंत्री कौन थे, आप सब लोग जानते ही हैं उस समय। तो इन सब माहौल को मैंने नजदीकी से देखा है, मुजफ्फरनगर के माहौल को भी देखा है, अपनी आंखों से देखा है, मेरठ मुजफ्फरनगर, ठीक है, हाँ ठीक है, बस देखा ही है। और ऐसा नहीं कि देखने के लिए गए थे, इत्तेफाकन पड़ गए उस माहौल में और देख लिया। और लोगों को अध्यात्म और साधना की चर्चाएं, इन्हीं सब चर्चाओं के संबंध में भी लोगों से मिलना जुलना रहा, तो कहीं पहुंच गया तो ऐसी चीजें सामने आती थी। तो देखिए, राष्ट्रपति शासन की जहां तक बात है, यह संविधान इस उद्देश्य से हमारे संविधान में यह मान्यता नहीं है कि दंगा होता है। अगर होता है तो आपको उसे दंगा समझना है, आपको इस बात पर ध्यान नहीं देना है कि कौन क्या सोचता है, आपको बस एक्शन लेना है आंख बंद करके, ठीक। जैसे कि मान लीजिए कि एक क्लास के अंदर दो छात्र बढ़ते हैं, दोनों आपस में लड़ पड़े, तो एक है जो हमेशा लड़ता है, एक का उद्देश्य है लड़ना। अब वो पढ़ने लिखने वाले छात्रों को भी परेशान कर देता है। तो स्कूल ने ये कानून बनाया कि भाई तुमको ये नहीं देखना है कि कौन क्या करता है, जो भी लड़ रहा है बस उसको सजा दे दो, ठीक है। वो हमेशा लड़ने वाला है तो उसको आप उस पर कुछ ऐसा प्रतिबंध लगा दें कि भाई वो, मान लीजिए स्कूलों में तो खैर निर्णय हो जाता है, लेकिन संविधान में ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया गया है, ठीक है। तो हमारे देश का जो संविधान है वो ऐसी चीजों को मान्यता नहीं देता है, लेकिन हर देश का ऐसा संविधान नहीं है जहां पर कोई बात साफ साफ लिखी जा रही है, कही जा रही है और उनके नेताओं के द्वारा उस मान्यता को रखा जा रहा है, तो उसको आपको मानना ही पड़ेगा। तो संवैधानिक रूप से उसकी स्वीकृति नहीं है, और जब उसकी स्वीकृति नहीं है तो संवैधानिक निर्णय लेना आसान नहीं होता है। जो आप कह रहे हैं कि राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए, बिल्कुल लगा देना चाहिए, सरकार उसके लिए प्रयासरत है, क्योंकि नहीं लगा सकती है। क्यों नहीं लगा सकती है? तुरंत से नहीं लगा सकती है, जल्दी से नहीं लगा सकती, क्योंकि अगर जल्दी से लगाती है, क्योंकि नवनिर्वाचित सरकार ममता बनर्जी की है, अगर सरकार, अगर केंद्र सरकार राष्ट्रपति शासन थोपती है तो क्या होगा? ममता बनर्जी सुप्रीम कोर्ट में केस करेंगी। केस क्या करेंगी कि मुझे मौका नहीं दिया गया, अभी चुनाव हुआ है, मैंने अभी अपनी कुर्सी भी नहीं संभाली है और मुझे बिना मौका दिए राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया। पहला अधिकार राज्य सरकार को दिया जाता है कि आप हिंसा को रोकिए, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण है कि राज्य सरकार ही हिंसा करवा रही है, तो फिर क्या किया जाए? अब आप सोच रहे होंगे कि भाई पहले मैंने बिहार की बात की, आसाम के दंगों की बात की, और फिर ये बंगाल, क्यों ये सब जुड़, चीजें जुड़ रही हैं? इसलिए जुड़ रही हैं क्योंकि ये चीजें यहाँ पर भी, बिहार में भी हुई हैं, यूपी में भी हुई हैं, कुछ राज्यों में और अलग ढंग से हुई हैं कि भाई कुछ ऐसा करो कि जो लोग आपको वोट देने वाले नहीं हैं वो राज्य छोड़कर भाग जाएं, कुछ ऐसा करो। तो भाई कास्टिज्म पे तो वोट चलता था, आपको पता ही है, यूपी बिहार के अंदर जो अभी राजनीतियां बदली हैं, अभी माहौल बदले हैं, लेकिन पहले के माहौल पूरी जातिवादक माहौल थे। तो उन जाति के लोगों को टारगेट कर कर इतना परेशान कर दो कि वह बिहार छोड़ के भाग जाएं, वो कहीं चले जाएं और जो हमें वोट देने वाले हैं वही रहें। और फिर बाद में जब और चीजें बदल गई, पता चला कि लक्ष्य कुछ और है, तो तथाकथित नेताजी के जाति के लोगों ने ही उनका विरोध शुरू कर दिया। लक्ष्य तो कुछ और ही था, ठीक है। उनका सबसे बड़ा हथियार अभी कोरोना से मर गया, जिसको शहाबुद्दीन कहा जाता है। तो लक्ष्य कुछ और था, क्योंकि पैसा और हथियार जहां से आते हैं, भाई जिनकी जो इतने गरीब हैं, रोटी खाने के लिए नहीं है, उनके पास ए के फोर्टी सेवन कहां से आ जाएगा? उनके पास राइफलें कहां से आ जाएंगी? खाने के लिए रोटी नहीं है, फिर राइफल कहां से खरीद लेते? खाना ही खरीद लेते, इससे बढ़िया, ठीक है। लेकिन आ जाती हैं क्योंकि सब विदेशी षड्यंत्र है, फॉरेन कॉन्स्पिरेसीज है, वहां से पैसे आते हैं, वहां से हथियार भी आते हैं। तो ये एक और लोग जुड़े हुए हैं जो इन सब एनजीओ चलाने वाले और कई लोग जो ये सब मुहैया कराते हैं, सपोर्ट करते हैं, सहायता करते हैं।
ऐसे मूवमेंट्स को। तो ये सारी कई कुचक्र चलता है। तो ममता बंगाल की सरकार को मौका दिया गया है दो सौ छप्पन वार्निंग टू आर्टिकल 256 के अंतर्गत केंद्र सरकार के द्वारा चेतावनी देते हुए उनसे 135 घटनाओं, लूट मार लूट मार की, हत्या की, बलात्कार की, ऐसी 135 घटनाओं का हिसाब केंद्र सरकार ने राज्य सरकार से मांग दिया है। उनको 256 आर्टिकल 256 के तहत उन पर कार्रवाई कर दी जा चुकी है, उसमें चेतावनी दी जा चुकी है। अगर 10 दिन 15 दिन जितना भी समय दिया गया हो उसके अंतर्गत अगर राज्य सरकार संतोषजनक उत्तर नहीं देती है तो तीन सौ छप्पन लगाकर राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। परंतु क्या मात्र यही उपाय है? क्या मात्र यही उपाय है क्या? तो मात्र यही उपाय नहीं है। यही इसीलिए मैंने आपको बताया था कि सावरकर की मोपला कुछ और ही बात समझाती है, कुछ और ही तथ्य समझाने में लगी हुई है। वहां पर मात्र समाज को, खास करके भारतीय हिंदू समाज को प्रतीक्षा करने पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। ठीक है, आप सरकार चुनोगे, अपनी तरफ से आप सरकार चुनो, लेकिन आप अपनी सुरक्षा की पूरी तैयारी रखो, पूरी तैयारी रखो अपनी सुरक्षा की। यह आपको करना ही पड़ेगा, इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि यह देश एक संक्रांति काल से गुजर रहा है। संक्रांति मतलब संक्रमण का काल, संक्रमण के काल से गुजर रहा है। संभवतः पूरा विश्व ही संक्रमण के काल से गुजर रहा है। तो यह जो संक्रांति काल है, इस संक्रांति काल को समझना पड़ेगा और आपको अपनी भी सुरक्षा के लिए, स्वयं की सुरक्षा के लिए भी कहीं ना कहीं तैयार रहना पड़ेगा। ठीक है, तो यह भी थोड़ा ध्यान रखें, मात्र सरकार को ही दोष ना लगाएं। अपनी सुरक्षा प्रत्येक व्यक्ति को बंगाल में होने वाली घटना एक शिक्षा लेने की, चलो अब तो सोशल मीडिया, इंटरनेट, बहुत सारी चीजें हैं, बातें उतनी छुपती नहीं है, लेकिन इस प्रकार की कई घटनाएं पहले ही हो चुकी हैं जो आप तक पहुंची भी नहीं है, बंगाल में ही और दूसरे राज्यों में भी। ठीक है, अब मोपला जो हुई थी, मालाबार की जो घटना हुई थी 1921 में, आज से 100 वर्ष पहले हुई थी, आज से 100 वर्ष पहले हुई थी, लेकिन उस 100 वर्ष की जो कहानी है, मोपलाओं का जो विद्रोह था, मोपलाओं का जो दंगा था मालाबार केरला के अंदर, वो क्या था, क्या घटना वहां घटी थी? आज भी हम उसी मोड़ पे खड़े हैं जो आज से 100 वर्ष, अगर इस मामले में आप बात करेंगे, ठीक है, इंटरनेट हो गया, सड़कें बन गई, फोन सबके हाथ में पहुंच गया, स्मार्टफोन आ गया, वो बातें ठीक है, लेकिन उस समय जो बहुत बड़ी समस्या हमारे सामने मुंह बाए खड़ी थी वो आज भी खड़ी है, क्योंकि जब देश का बंटवारा हुआ, देश आजाद हुआ, तो गंभीरता से इसके बारे में नहीं सोचा गया। समस्या क्या है कि प्रत्येक व्यक्ति एक बात पसंद करता है कि दुनिया उसे महात्मा समझे, दुनिया में उसका नाम हो कि वो बहुत बड़ा महात्मा है, और उसकी महात्मागिरी के चक्कर में लाखों लाशें बिछ जाएं, लाखों लोगों की जान चली जाए, वो उसकी चिंता नहीं करता है। बस यही समस्या है। ये महात्मा गिरी का नशा जिसे चढ़ जाता है ना, इसीलिए तो मैं कहता हूं, लो मैं तुम्हें साधना बता रहा हूं, तुम साधना सीखो, जो भी आध्यात्मिकता मैं प्रदान कर सकता हूं मैं आपको अवश्य करने का प्रयास करूंगा, लेकिन मैं उस बीमारी से ग्रसित नहीं हूं जहां पर कोई स्वयं को गुरु पद पर आसीन करना स्वयं ही करना चाहता है। आप मुझे गुरु जी कहते हो, नहीं कहते हो, ठीक है, वो आपकी मर्जी है। मैं कोई कहता भी है तो मैं उसे मना नहीं करता, कोई नहीं भी कहता है तो मैं उसे कहने के लिए कहता नहीं। तो आप कहते हो, नहीं कहते हो, बहुत अच्छी बात है, परंतु क्या है कि यह बीमारी है, यह एक रोग है। जब आपको महात्मा बनने का रोग लग जाता है, अपनी पैर पूजा करवाने का रोग लग जाता है और ये समस्या लग जाती है, तो ऐसे लोग जिनको स्वयं को महात्मा बनने का और पूरी दुनिया में लोग मुझे मान रहे हैं, मेरे ऊपर किताबें लिख रहे हैं, मुझे अवार्ड दे रहे हैं, तो क्या मैं अपनी आंखें बंद कर लूं सारी समस्याओं से? बस यही भारत में होता रहा और एक नरसंहार नहीं, अनेकों नरसंहार हुए, लेकिन कहानी बस एक ही सुनाई गई कि दे दी हमें आजादी बिना खड़ग बिना ढाल, और कुछ बताने की कोशिश नहीं की गई, और कुछ बताने की कोशिश नहीं की गई। सारी बातों पे पर्दा डाल दिया गया और पर्दा डालने का प्रयास लगातार चलता रहा, लगातार चलता रहा। ठीक है, तो अब वो समय नहीं है कि आप पर्दा डालें, नहीं तो पता नहीं अगर आप मध्यम वर्गीय परिवार से हैं, साधारण परिवार से हैं, कब आपका परिवार किसी घटना का शिकार हो जाए। कभी ना हो, आप अपने घर का वाइब्रेशन ऐसा रखें, सकारात्मकता को बनाकर रखें, लेकिन चारों तरफ जो माहौल है वो पता नहीं कहां से कौन सा उपद्रव, कौन सा आंदोलन किस नाम पर शुरू हो जाए, ये बताना मुश्किल। ठीक है, कहां पर क्या तैयारी चल रही हो, तैयारी करने वाले अपनी कई प्रकार की तैयारी कर रहे हैं, तो कहां पर क्या तैयारी चल रही हो, यही मुश्किल है। तो इसीलिए निश्चय ही सतर्क रहें, जागरूक रहें।
ठीक है, और अपनी तैयारी जरूर रखें, तब जाकर सरकार को कुछ कहें। तो इसीलिए अब देखिए आगे भविष्य में क्या होता है, किस तरह से चलता है। लेकिन हाँ, जो घटना है, दिल्ली में दंगा हुआ, कई लोग मारे गए, उसमें भी दिल्ली था, काफ़ी कुछ कंट्रोल हो गया। लेकिन वहाँ पर गांव-गांव में ऐसी स्थिति है। एक भाई साहब ने मुझे बताया, शायद तो वो बताया कि वो मोटरसाइकिल से निकल रहे थे अपने गांव से, किसी दूसरी जगह गांव में गए थे और उस गांव से अपने गांव जा रहे थे। जो गांव के रास्ते होते हैं, सड़कें पतली पतली होती हैं, उसी से वो जा रहे थे। इतने में टीएमसी के, या पता नहीं झंडा तो ले रखा था टीएमसी का ही, वो सब पहुंचे वहां पर। लोग किसी जाति के थे लेकिन नारे कुछ ऐसे लगा रहे थे। तो अब वो पहुंचे, नारों में वो मोदी को गालियां दे रहे थे, भारत माता को भी गालियां दे रहे थे, ऐसी चीजें चल रही थी। उनको दौड़ा दिया, अचानक उनकी मोटरसाइकिल बंद हो गई। दो मिनट के लगा कि अब तो मैं गया। मोटरसाइकिल उन्होंने छोड़ी और दौड़े वहां से, मोटरसाइकिल में उनकी आग लगा दी गई। तो पहले मैं भी सोच रहा था कि कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, पुरानी फोटोएं भेजी जा रही है, पुरानी फोटोएं भेजी जा रही है इसमें। फिर मैंने फोन भी किया, एक और बंधु को फोन किया, उन्होंने बताया कि हमारे गांव में आकर तोड़फोड़ किया है, मेरी गाड़ी को तोड़ दिया है और गांव के बाहर अपने लोगों को बिठा के रखा है कि कोई खेतों में नहीं जाएगा, अगर कोई काम करेगा, खेतों में जाएगा तो हम उसको मारेंगे। तो इस प्रकार से भी किया जा रहा है। तो पहले भी बंगाल के इतिहास में पहले भी थोड़ी बहुत ऐसी घटनाएं, लेकिन इस बार बहुत व्यापक रूप में लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में ही घटनाएं हो रही हैं, हर जगह ही हो रही हैं। तो सतर्क होने की ज़रूरत है, अपने आप को ऐसी अवस्थाओं के लिए तैयार रखने की ज़रूरत है, क्योंकि आत्मरक्षा तो करनी ही पड़ती है। ठीक है, कृष्ण ने भी तभी कहा, जब कृष्ण ने कहा दुर्योधन से कि भाई पांच गांव दे दे, तू आधा राज्य नहीं देगा, बस दे दो केवल पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी ना उठाएंगे। दुर्योधन वो भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका। पांच गांव छोड़ दीजिए, दुर्योधन ने कहा कि सुई की नोक के बराबर भूमि, सुई की नोक के बराबर भूमि भी चाहिए तो युद्ध करना पड़ेगा, जीवित भी रहना चाहते हो तो युद्ध करना पड़ेगा। तो दुर्योधन ने कोई मार्ग ही नहीं छोड़ा पांडवों के लिए कि भाई बिना युद्ध किए मैं तुम्हें जिंदा भी रहने नहीं दूंगा, और जब तुम्हें मारने के लिए आऊंगा तुम्हें लड़ना ही पड़ेगा, और मैं अकेले तो आऊंगा नहीं, तुम्हें घेर की ही पूरी तैयारी से मारूंगा, भाई क्यों मैं अकेले आऊंगा, अकेले तो मुझसे लड़ ही सकते हो। तो अंत में इस प्रकार की स्थिति बन गई।
ठीक है, तो चलिए, तो जागरूक होना पड़ेगा, लोगों को अपना सजग होना पड़ेगा। नहीं जागरूक होंगे, नहीं अपने प्रति सजग होंगे, तब तक जो है ये समस्या का समाधान नहीं। ठीक, गुरुजी ममता को खत्म नहीं किया तो आगे बहुत कुछ होने वाले हैं, बहुत कुछ होने वाले हैं, चाहे जो भी हैं, जागरूक तो लोगों को ही होना पड़ेगा ना। सरकार तो अपने संवैधानिक तरीके से काम, हाँ अब कोई ऐसी सरकार आए, कोई देश में ऐसा नेतृत्व आगे बढ़े जो पूरे संविधान में ही परिवर्तन ले आए, तो बहुत अच्छी बात है। उन संविधान की जो कमजोरियां हैं उसे खत्म की जाए। अंग्रेजों के 1861, 1865, 1870 के जो कानून चल रहे हैं उनमें उनको खत्म किया जाए, नए परिस्थितियों के अनुसार, नए समाज में नई परिस्थितियों के अनुसार नया संविधान बनाया जाए। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा होगा। अन्यथा ज्योति दत्ता जी या चाहे जो भी हैं, अपनी तैयारी जरूर आपको रखनी ही पड़ेगी, कोई उपाय नहीं है, क्योंकि एक संक्रांति काल चल रहा है, तो उसकी उस समस्या को, उस अवस्था को कहीं भी कुछ भी हो सकता है, यूपी में कभी भी कुछ भी हो सकता है। ठीक है, कहीं भी पता नहीं कौन सी तैयारी इन लोगों ने कर रखी और किस नाम पर। मुद्दा कोई छोटा सा होगा और उस नाम पर आपको क्या लगता है मोपला विद्रोह क्यों हुआ था? खिलाफत आंदोलन, बस। आपको तो इतिहास में पढ़ाया गया खिलाफत आंदोलन अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया था, आपको पढ़ाया गया कि खिलाफत आंदोलन अंग्रेजों के विरुद्ध किया गया था, लेकिन खिलाफत आंदोलन के नाम पर पूरे मालाबार क्षेत्र को हिंदू विहीन कर दिया गया। मोपला मुसलमानों ने हिंदू विहीन कर दिया। एक सिंगल हिंदू परिवार छोड़ दीजिए, सिंगल हिंदू व्यक्ति नहीं बचा था उस विद्रोह में, उस घटना में। तो इसीलिए, और क्यों नहीं बचा था, बहुत बड़ा कारण था। तो जब वीर सावरकर ने इसके ऊपर अपनी उपन्यास लिखी तो उन्होंने सर्वप्रथम जो कमियां हिंदू समाज में थी उसी को उजागर किया। उन्होंने कहा कि भाई वो तो जैसे हैं वैसे हैं। अरे भाई अभी कोरोना फैला हुआ है, कोरोना क्यों फैल रहा है? आपने प्रिकॉशन नहीं लिया, सीधी सी बात। मैंने पहले भी, आप दिल्ली में सबसे ज्यादा असर क्यों? क्योंकि दिल्ली वालों ने कोरोना को सबसे ज्यादा मजाक समझा। कोई मास्क नहीं, भीड़ भाड़ वाले एरिया में घूम रहे हैं, ठीक है, और कोई मास्क नहीं पहन रहा, कोई सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं कर रहा, गुटखा पान खाकर इधर उधर थूके जा रहे हैं कोरोना काल में। अरे कुछ कुछ कोरोना नहीं होता, देखो किसान लगे हुए आंदोलन कर रहे हैं, कौन वहां मास्क पहना है? मुझे ऐसे लोग मिले उस समय। मैंने क्यों किसान आंदोलन को पॉइंट किया? एक व्यक्ति मुझे कहा कि उन्होंने Whatsapp कहा कि आप तो किसान आंदोलन को जिम्मेदार बता रहे हैं, लेकिन किसान आंदोलन के समय कोरोना नहीं फैल रहा था। मैंने कहा किसान आंदोलन कब हुआ था? 2019 में हुआ था क्या?
तो दिल्ली में जब ये किसान आंदोलन हुआ तो दिल्ली की जनता, उस समय दिल्ली के लोग बोल रहे थे, अरे इतने किसान बैठे हुए किसको कोरोना पकड़ रहा है, किसी को कोरोना नहीं हो रहा है। देखो दिल्ली वालों ने समझा ही यही। ऊपर से भाई लॉकडाउन का बहुत विरोध हुआ कुछ मीडिया चैनलों, न्यूज चैनल के द्वारा। आपने प्रिकॉशन नहीं लिया, आपने प्रिकॉशन नहीं लिया, बस यहां पर भी वही बात है, प्रिकॉशन ले लीजिए। ऐसी घटनाएं जो बंगाल में घट रही हैं इस समय, वो अलग-अलग क्षेत्रों में पिछले सौ सालों से थोड़ी बहुत घटती हुई आई हैं। ऐसी बात नहीं कि नहीं घटती हुई आई हैं, घटती हुई आई हैं भाई। इसीलिए आपको इसके लिए, जैसे कोरोना से बचने के लिए, कोरोना से लड़, लड़ने के लिए आपको नियमित रूप से मास्क पहनना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है। आप स्टीम ले रहे हो, स्टीम ले रहे हो, स्टीम लेने का फायदा बहुत होता है। अगर कोरोना आ भी गया ना गले में, अगर स्टीम गरम गरम उसको मिलेगा ना, तो जितनी तेजी से वो वृद्धि करेगा ना, अपना मल्टीप्लाई करेगा, अपनी जनसंख्या बढ़ाएगा, वो कर नहीं पाएगा फिर उसमें उसकी थोड़ी रुकावट आएगी उसको। आप गार्गिल कर रहे हैं, गले को साफ रख रहे हैं, काढ़ा पी रहे हैं, आप इम्यूनिटी पावर बढ़ा रहे हैं, आप ये सारी तैयारियां कोरोना से लड़ने के लिए आप कर रहे हैं ना। तो उसी प्रकार से जब पता है, आपको पता है, उसके बारे में सोचना ही नहीं है। सावरकर ने अपनी मोपला में ही समझाया कि उस पक्ष से आप कोई उम्मीद ही मत करो मानवता की, कोई उम्मीद रखो ही मत। जहां उम्मीद रखोगे सिर्फ धोखा मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा। तो इसीलिए अपनी पूरी तैयारी आपको करनी ही पड़ेगी। अब इस समय एक संक्रांति काल चल रहा है, कहां पर कौन सा उपद्रव किस रूप में शुरू किया जाएगा वो बताना मुश्किल है, ठीक। तो इस पर भी आप ध्यान दें, अपनी तैयारी रखें। और बंगाल के लोग हों, चाहे आसाम के लोग हों, बिहार के कहीं के भी लोग हों, यूपी के लोग हों, यूपी में काफ़ी सेंसिटिव माहौल है अंदर अंदर, तो यूपी के लोग हों, कहीं के भी लोग हों, वो निश्चय ही अपने आप को सतर्क चौकन्ना रखें। कब कहां से कौन सा उपद्रव शुरू किया जाएगा बताना मुश्किल है। तो ठीक है, इशारा काफ़ी है समझदार के लिए। तो चलिए, जब चर्चाएं करेंगे मोपला विद्रोह पर तो निश्चय ही और भी कई चर्चाएं उसमें जुड़ जाएंगी। तो मैंने खुद दृश्य देखे हैं ऐसे, इसलिए मैं आपको सजग करना एक कर्तव्य बन जाता है, एक दायित्व बन जाता है कि भाई इस विषय पर अगर चुप रहा जाए तो चुप रहने से कोई समाधान निकलने वाला नहीं। आप भी मत चुप रहिए, सोशल मीडिया पे आप कुछ लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, बैठिए मत।
बैठिए मत, लिखिए, बोलिए स्वच्छंद होकर सोशल मीडिया पर इस घटना के विरोध में। ठीक, तो बहुत बहुत आभार आप सभी का इस चैनल से जुड़ने और इसका लाभ उठाने के लिए। आपको लगता है कि निश्चय ही इसमें जानकारी मिलती है तो अवश्य आप इसको शेयर भी किया करें, जन कल्याण का ध्यान रखते हुए। बहुत बहुत आभार।